ये डिजिटल मार्केटिंग सीखते समय आपको कितने पैसे खर्च करने पड़ेंगे ये आपका सवाल है तो येस टाइप कीजिए जी ओकी देखें में एक बात बताता हूँ डिजिटल मार्केटिंग में 99% चीजे फ्री ओफ कॉस्ट होती है लेकिन हर चीज जो फ्री होती है वो एक लिमिट तक फ्री होती है एक लिमिट से आगे जब आप उस चीज को यूज करेंगे या यूज करना चाहेंगे तो कोई भी आपसे पैसे मांगेगा क्योंगी यहाँ पर हर कोई बिजनस करने के लिए है अब आपको बताता हूँ आपको खर्च कितने करने पड़ेंगे पैसे डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए मेरे हिसाब से जीरो आपको कोई खर्च करने की ज़रूरत नहीं है अब मैं यह क्यों कह रहा हूँ सबसे पहला खर्च जो मैं आप लोगों को करने के लिए बोलता हूँ वो यह है कि आप अपना डोमेन खरीद लीजे डोमेन यानि कि आपका डिजिटल नाम आपका एड्रेस www.amazon.com यह क्या है यह डोमेन है www.digitalazardy.com यह क्या है यह डोमेन है मैं कहता हूँ आप यह डोमेन खरीद लीजिए इसका मतलब यह नहीं होता कि डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए आपको डोमेन खरीदना ही पड़ेगा ऐसा नहीं है मैं कहता हूँ आप डोमेन परचेस कीजिए क्योंकि जब आप सीख रहे हैं तभी आप इंप्लिमेंट करना शुरू करेंगे और सीख कर इंप्लिमेंट करते करते आपकी जो डिजिटल प्रॉपर्टी है यह जो वेबसाइट है यह जो यूरल है जो डोमेन है यह आपकी प्रॉपर्टी है ये create हो जाएगी आपको double efforts, double time waste नहीं करना पड़ेगा अगर आप कहेंगे कि यार मैं फिर website कैसे बनाऊँगा मैं blog कैसे करूँगा तो wordpress.com पर चले जाएए और free में आप अपना blog खड़ा कर सकते हैं domain की जरूरत नहीं पड़ेगी blogger.com पर चले जाएए अपना blog आप free में खड़ा कर सकते हैं आपको जरूरत नहीं बड़ेगी अगर google my business में आप अपना listing कर लें अपना नाम दर्च कर लें तो google आपको one page की website free देता है wordpress की नहीं लेकिन उनका खुद का एक system है वो आपको free देता लेकिन आज नहीं तो कल 100% हम में से हर किसी को website की जरूरत पढ़ने ही वाली है मैं लिखके दे सकता हूँ अब website कैसे क्यो requirement है कैसे बनाओंगा किसकी बनाओंगा समझिए इसको simple है अगर आपका कोई business है तो सीधे सीधे अपने business की website बना लीजिए उस पर practice कीजिए आपके business का भी फाइदा हो जाएगा आपका भी फाइदा हो जाएगा लेकिन आपका कोई business नहीं है तो आप अपनी personal website बनाईए संदीब्बंसाली.com लीजिए और website बनाईएगा मतलब यॉर नेम आपका जो भी नाम है .com खरीदिए और अपनी website बनाईएगा अब सवाल है कि मैं अपनी website पर डालूँगा क्या मैं तो आम इंसान हूँ कोई बात ने आप अपने बारे में डाली आप क्या सोचते हैं उसके उपर लिखिए आप जो सीकर हैं उसके बारे में लिखिए आज आप common है सही तरीके से चलते रहे तो बहुत जल्द आप special बन जाएंगे तो आप आगे चल कर जो भी मेहनत करने वाले हैं उसके लिए सबसे पहले अपनी ownership बना लीजी इसलिए मैं कहता हूँ domain ले लीजी अब domain ले लिया तो hosting एक ऐसी चीज है जो हाँ थोड़ी सी महंगी है लेकिन वो खर्चा एक बार के लिए बांध लेना चाहिए 1000 रुपय का budget domain के लिए काफी है अगर आप एक decent सा domain लेना चाहते है तो और hosting जो है यह करीबन 1500 से 200 रुपया महिना बंगती है यानि 2400 रुपया साल का 2400 रुपया hosting 1000 रुपया domain 3400 मैं बोलता हूँ 5000 रुपीज का budget लेकर चले आगे चलकर जब आप Facebook आड सिखेंगे YouTube आड सिखेंगे Google आड सिखेंगे तो मैं आपको suggest करूँगा कि 300-400 रुपया खर्च करके आप एक आड रन कीजी क्योंकि मैं चाहे जितना ही आपको सिखा लूँ आप समझ सब कुछ जाएंगे लेकिन 200-300 रुपय की आड अगर आप रन करेंगे तो आपको अनुभव आएगा आपको practically समझ में आजाएगे कि कहां क्या यूज करते हैं तो ओमका रोजा जी आपके प्रशन का उत्तर ये है कि मेरे हिसाब से पूरे साल का अगर आप 5000 रुपया अलग से निकाल के रखें तो काफी है आपको डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए 5000 रुपीज इस माइ आंसर टुई नरेश कह रहे है सर मैं हिंदी में भी डोमेन बना सकता हूँ ये इंग्लिज डोमेन बेटर है इंग्लिज डोमेन बेटर है देखिए गूगल इंटरनेट पिछले डेड़ से दो साल में रीजनल लैंग्वेजिस को पढ़ना उसने शुरू किया है लेकिन अभी इसमें प्रोग्रेस होने में टाइम है सेकेंड़ी अगर आप इंटरनेट से काम करें www World Wide Web तो एक लोकल लैंग्वेज में अपना डोमेन बना कर आप क्यों अपने आपको सीमित करना चाहते है मैं रेकमेंड करूँगा इंग्लिश नरेज जी कह रहे हैं जिस नाम से मेरा फेस्बुक पेज है उसी नाम से वेबसाइट बनाई जाए ये अपने नाम से नरेज जी ये दो अलग-अलग चीजे है आपको किस तरफ आगे बढ़ना है ये आपको डिसाइड करना है परस्नल ब्रैंडिंग यानि आपका नाम संदीबंसाली.com परस्नल ब्रैंडिंग डिजिटल आजादी.com ये मेरा बिजनिस है ये मेरा प्रोफेशन है ये मेरी आइडिया है ये मेरा ब्लॉग है नरेज कह रहे हैं क्या फेस्बुक पेज के साथ वर्डप्रेस करना ज़रूरी है नरेज जी मेरे इसाब से वर्डप्रेस ज़रूरी है क्योंकि फेस्बुक जो है ये एक social media का platform है इसका कोई भरोसा नहीं है ये आज है, कल नहीं होगा आप facebook page पर महनत करेंगे अपना page live करेंगे postings करेंगे हजारों लाखों views आएंगे लोग like करेंगे, join करेंगे और अगर किसी दिन facebook ने page उड़ा दिया तो क्या कर लोगे? facebook page third party है आपकी website ये आपकी property है इन दोनों का अंतर समझी कोई comparison नहीं है कई बार हमारा मन हमसे कहता है यार website छोड़ो यार website का हम क्या करेंगे, हमें कोई उप्योग नहीं है क्या फाइदा, trust me website लोकनीती में ना सिर्फ दो ही ऐसी चीज़े है एक्चुली डिजिटल आजादी में सिर्फ दो ही ऐसी चीज़े है जिने मैं शस्त्र कहता हम बाकि सब अस्त्र है फर्क समझाओं कोई चीज, कोई भाला, कोई तीर हम किसी पर प्रोजेक्ट करते हैं, फेक कर मारते हैं तो उसे अस्त्र कहते हैं, यह चला जाता है हमसे दूर यह यूज होके खतम हो जाता है शस्त्र होती है तलवार, जो हम हमेशा हमारे पास रखते हैं इसलिए वेबसाइट को कहते हैं, शस्त्र, यह हमेशा आपके साथ रहेगा आपके क्लोज, आपका, यह कभी आपको छोड़ कर नहीं जाएगा इसलिए उसका नाइम वेबसाइट शस्त्र है दूसरा शस्त्र, डिजिटल मार्केटिंग में जो आपके पास होगा वो होगी आपकी इमेल की लिस्ट, आपके कॉंटेक्स डिजिटल मार्केटिंग के शेत्र में सिर्फ दो ही शस्त्र है वेबसाइट और आपकी लिस्ट, आपकी इमेल मार्केटिंग की लिस्ट, ये मेरी बात हमेशा याद रखना हूँ, इसलिए वेबसाइट ज़रूरी है, फेस्बुक का पेज, सेकेंड आएगा, शिशुपाल चौधरी जी कह रहे हैं, होस्टिंग क्या होता है, शिशुपाल जी, आप वेबसाइट शस्त्र जब कोर्स करेंगे, तो उसमें होस्टिंग में, डीटेल में समझाता हूँ, फिलाल मैं आपका सिर्फ कॉंसेट प्लियर कर देता हूँ, कि www. शिशुपाल चौधरी.com, ये जो है, ये है डोमेन, इसको URL कहते हैं, तो इसको जब टाइप करेंगे, तो आपकी वेबसाइट खुलेगी, लेकिन ये जो वेबसाइट है, ये वेबसाइट की जो फाइल्स होती है, इसे एक सर्वर पे रखना पड़ता है, जो सर्वर पे हम इसे रखते हैं, उसे होस्टिंग कहते हैं, वो होस्ट होता है, उसके पास सारी फाइल्स होती है, जब आप ये URL रन करते हैं, www. शिशुपाल चौधरी.com, तो वो उस सर्वर पे चला जाता है, और वहां से फाइल्स लेकर आ जाता है, ये सर्वर जो है, ये होस्टिं पर, help करना चाता हूं, हजारों लाखों लोगों को, कि वो अच्छे से अच्छे डोमेन और होस्टिंग खरीदें, अपनी अपनी वेबसाइट बनाएं, वेबसाइट बनाने में मास्टरी करें, और अपनी वेबसाइट से अपने बिजनस को और अपने परसनल ब्रैंड को नहीं हूं, चाहिए उपे लेजाएट